आम लोगों को अगर पुलिस धमकाती है तो कहा जाता है कि कानून का राज नहीं है लेकिन जब बिहार विधान सभा के अंदर विधायक DSP को मुक्का देखा दे और कहे कि चुप रहो खामूश रहो नहीं तो पेंट में मुक्का मार दिया जाएगा यह हम नहीं कहा रहे हैं बलके वो तस्वीर वो फुटेज हम आपको दिखा रहे हैं जब बिहार विधान सभा की करवाई शुरू हुई और करवाई के बाद लगतार भारतिय जन्रता पार्टी का हमला जो सत्ता पक्ष है उस पर जारी था बजट के भाशन के पहले दिन जब राजपाल की तकरीर पर यानि उनका जो भाशन हुआ उस पर जब बहाद शुरू होनी थी उसके बाद से ही लगतार बीजेपी लाईन आउडर हत्या तेजस्वी लालू और कई सारे मामलों को लेकर क हंगामा करती नजर आ रही थी इसी दरमियान कल जो है बीजेपी के एक विधायक ने जो बिहार विधान सभा के अंदर माइक है लोकतंतर का माइक जिससे आवाज रखी जाती है उसको ही तोड़ दिया इतना गुस्सा में निचोड़ा मचोड़ा के वो तूट गया और तू विधायक बगल से रास्ता निकाल करके अंदर जाने का परियास कर रहे थे आपने देखा होगा कि एकसर ऐसा होता है कि जब बिहार विधान सभा में हंगामा होता है तो जो विधायक दूसरी पार्टी के होते हैं वो बगल से निकल जाते हैं ऐसा ही नजारा था बीजेपी क सिंग को देखिए कि DSP महोदे को पहले उन्होंना हाथ पकरके कहा कि पीछे हो जाई है उन्होंने शायद कुछ कहा होगा कि सर थोड़ी सी जगा रहने दी जाए तैकि दूसरे सदस जो आएंगे तो आसानी से यहां पहुंच सके लोगतंतर के मंदिर में इसी दौरान चाले भी बिहार विधान सभा में आपने देखा होगा कि किस तरह से हंगामा हुआ था और उसके बाद उस दौरान जो विपक्ष में पाटियां थी जो मुझूदा वक्त में सत्ता पक्ष में उन्होंने भी इल्जाम लगाया था कर्रवाई को लेकर कि किस तरह से एक तरफ वाले DSP को कह रहे हैं कि आप चुप रहे हैं वरना पेट में मुक्का धास दिया जाएगा तो लोकतंदर के यही खुबसूरती है कि कभी शासन पर शासन सियासत दा एक दूसरे पर हावी होता है यह नजारा है और इन दोनों के बीच में क्या बात हुई वो तो वो दोनों बत पाएंगे लेकिन जो तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं विहार विधान सभा के में दुआर की है जहां पर DSP महोदे को मुक्का दिखाया जा रहा है और यह BJP के विधायक रागवेंदर परता आप सिंग है